दोस्तों नमस्कार, दोस्तों नमस्कार। मैं आपको अपने YouTube channel Pandit Brijbhushan Sharma Brij future point के सौजन्य से मैं आप लोगों को एक हर बार की भांति एक खुशखबरी देना चाहता हूं कि मैंने जो vedic की एक सीरियल चालू करी है मेष लगन से लेके मीन लगन तक की, उसमें आज चौथी Video है कर्क लगन। दोस्तों, कोई भी ज्ञान, कोई भी चीज़ एकदम से नहीं मिला करती, उसे प्राप्त करने के लिए समय लगता है और अभ्यास होता है। तो दोस्तों, मैं आप सब लोगों से निवेदन करता हूं, आज मैं आपको अपनी क्लास में आपको कर्क लगन जिसका स्वामी चंद्रमा है उसके बारे में बताना चाहता हूं, क्योंकि इसकी सीरीज में मैं आगे आपको सिंह लगन के बारे में बताऊंगा। इस इस सीरीज के अंतर्गत आपको Video किस विषय पे है बताने में जा रहा हूं, कर्क लगन स्वामी चंद्रमा। आप लोगों को स्नेह और प्यार को देखते हुए मेरे मन में अति उत्साह, आपके द्वारा स्नेह के लिए मैं आप लोगों को आगे भी ऐसे ही सेवा देता रहूंगा। जिस तरह से आप लोगों का सहयोग है उसी तरह से मैं भी अपना हक आपको अदा करता रहूंगा। दोस्तों, ज्योतिष की आवश्यकता क्यों पड़ती है? ज्योतिष एक ज्ञान है और ज्ञान हर आदमी चाहता है, क्योंकि अज्ञानता जब खत्म हो जाएगी, ज्ञान का वास हो जाएगा, तो हमारा जीवन सफल हो जाएगा, हमें जीवन का मकसद दिखाई देने लगेगा। जब तक हमें अज्ञान है तो जानवर में और हमारे में कोई फर्क नहीं है। अज्ञानी व्यक्ति हमेशा जानवर के समान होता है और ज्ञानी व्यक्ति हमेशा एक परमात्मा रूपी, देवता रूपी शक्ति के समान होता है। इन सब बातों को मैं बताना चाहता हूँ। दोस्तों, यदि आप लोग को मेरी Video पसंद आती है और मेरा बोलने का तरीका पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि जो कुछ मैं आपको आज बताने जा रहा हूं शायद आपको जल्दी से वो ज्ञान प्राप्त ना हो। अब मैं चंद्रमा के बारे में बताना चाहता हूं। इसकी राशि कर्क होती है। इसका इसका शरीर कैसा होता है? इसका शरीर स्थूल होता है, घुंघराले बाल वाला, गोरा रंग, सुंदर आंखों का प्रतीक। चंद्रमा मन, माता, भ्रमण की रुचि, उस सम्मान, निद्रा, रस समान, निद्रा, प्रसन्न, धन, यात्रा, जल, स्थिर मन का कारक ग्रह है। जल तत्व भी होता है। दोस्तों, यदि हम Lo Shu Grid पढ़ते हैं तो उसमें चंद्रमा का नंबर दो आता है, ये उसमें वहां अर्थ एलिमेंट का काउंट करता है। अगर ऐसे व्यक्ति जल्दबाज होते हैं, यदि किसी कारण से किसी का दो नंबर मिस है तो ऐसे व्यक्ति जल्दबाज होंगे, गुस्से वाले होंगे, आवेश होगा और किसी भी काम को करने में सक्षम नहीं होंगे, जल्दबाजी करेंगे, हर बात बात पर लड़ने की उनकी प्रवृत्तियां होंगी।
कर्क लगन स्वामी चंद्रमा। दोस्तों, हमारी Lo Shu Grid के अनुसार सात नंबर और चार नंबर के लक्षणों को एक ही बताया गया है, क्योंकि सात नंबर चंद्रमा का होता है और चार नंबर ये हमारा rahu का उसको प्रपोजल किया गया है। चार नंबर को vedic में कर्क राशि भी का चंद्रमा का ही प्रतीक माना गया है, क्योंकि ग्रह सात होते हैं और नौ में डिवाइड होते हैं तो rahu ketu एक दो ग्रह अलग हो जाते हैं। दोस्तों, अभी मैंने आपको बताया कि इसके बारे में चंद्रमा और कर्क का क्या संबंध है। अब मैं आपको बताना चाहता हूं ये कर्क राशि क्या-क्या आपको देती है। कर्क राशि के भौतिक लक्षण क्या होते हैं? छोटा कद, बौनापन, शरीर पर उभरा भाग बड़ा, बचपन में दुबला शरीर, पुरुषार्थ गोल चेहरा, चेहरे पे भय की छाया, पीला फीका रंग, भूरे बाल, लहराती सी चाल, चौड़े दांत, चौड़े कंधे, सीधे नहीं चलते ऐसे व्यक्ति। इनमें गुण क्या-क्या होते हैं? ये कल्पनाशील होते हैं, उत्तम नकल उतारने में महारत। कोई अभिनेता और नकलची इस राशि के कई होते हैं। नए विचारों का शीघ्र अपना लेते हैं, नए वातावरण में शीघ्र ढल जाते हैं, परिश्रम द्वारा धन संचय करते हैं, परिवर्तनशील प्रकृति के कार्य कर सकते हैं, व्यापार विशेषकर खान पान का कार्य में ये निपुण पाए जाते हैं। अच्छे नेता, वक्ता, लेखक, सलाहकार होते हैं, क्रोधी और धैर्यवान होते हैं, मूड बदलता रहता है, भरोसेमंद नहीं होते, बातों ने आत्मनिर्भर, ईमानदार और न झुकने वाले होते हैं, न्याय प्रिय होते हैं, समन शक्ति उत्तम होती है, अच्छे, ईमानदार और, और मेहनती होते हैं, विद्वानों के प्रिय होते हैं, परिवार और संतान में आसक्त रहते हैं, आदर्श जीवन साथी साबित होते हैं, प्राय महिलाओं के चक्कर में रहते हैं, बेचैन बेचैन और भटकते रहते हैं। जलीय खेत जहाँ धान पैदा होती है, जहाँ धान पैदा होती है, कुआं, तालाब, नदी के किनारे जहाँ पौधे की अधिकता होती है, यदि स्थान में इनकी उपस्थिति पाई जाती है तो चलने में तेज और धन के शौकीन, शुभ राशि के अनुसार प्राकृतिक निस्वार्थ, दूसरों के लिए बलिदान देने वाले जातक होते हैं। स्त्री राशि होती है। इनका स्वभाव एक नारी की तरह होता है, साधारण होता है, सॉफ्ट होता है, कोमल स्वभाव के होते हैं। जैसे चंद्रमा रानी कहा गया है, इसलिए इनके अंदर महिला वाले सारे नेचर पाए जाते हैं। इनके बीमारी कौन कौन से हो सकती है? फेफड़े का रोग, खांसी, अफारा, दुर्बलता, पीलिया आदि स्नायुयुक्त ये सारे रोग होते हैं। 21 वर्ष से 36 वर्ष की आयु सौभाग्यशाली होती है और बावन से उनहत्तर वर्ष की समय अति उत्तम होता है। अशुभ वर्ष पाँच, पच्चीस, चालीस, अड़तालीस और बासठ ये अशुभ वर्ष होते हैं। सैंतीस से बावन वर्ष आर्थिक कठिनाइयों से और शत्रुओं से कष्ट मिलता रहता है। इन व्यक्तियों को काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, मैं फिर आपसे एक बार कहूँगा, यदि आप लोगों को कंसल्टेंसी करवानी है तो मात्र हमारा ग्यारह सौ रुपये चार्ज है। दोस्तों, शरीर में पांच एलिमेंट होते हैं, kundali देखना ही सब कुछ नहीं है। यदि हमारे किसी भी एलिमेंट के अंदर कमी पाई जाती है तो हमारे शरीर के अंदर विकृति बननी शुरू हो जाती है। हमें उन सब एलिमेंटों का भी ध्यान रखना पड़ता है, एलिमेंट की पूर्ति करनी पड़ती है। कर्क लगन जो होता है, इसका जो चिन्ह होता है केकड़ा। केकड़े के कितने पैर होते, वो हाथ होते हैं, वो एक तरह से केकड़ा समुद्र में जा पाया जाता है, पानी में जा पाया जाता है। इनका जो संपर्क है साधारण सोप शीतल होगा। इन्हें लगन तत्व क्या है? चंद्र तत्व। लगन उदय पृष्ठ, लगन स्वरूप चर, लगन अवधि दो घंटा बीस मिनट, लगन दर्शन श्रवण की पूर्णमासी को चंद्रमा के साथ, लगन बलि रात्रि, लगन दिशा उत्तर, ठीक है, लगन जाति ब्राह्मण। दोस्तों, कर्क राशि वालों की जाति होती है ब्राह्मण होती है। अभी मैंने बताया था मिथुन वालों की शूद्र होती है। जीवन रतन मोती, अनुकूल अनुकूल रंग सफेद क्रीम, शुभ दिवस सोमवार, अनुकूल देवता शिव जी, व्रत उपासना सोमवार, अनुकूल अंक दो, अनुकूल तारीख दो ग्यारह बीस उनतीस, ये Numerology के हिसाब से देखा जाएगा। लगन वर्ण गुलाबी और धातु कफ, लगन धातु कफ होती है। ये दोस्तों मैंने इनके बारे में थोड़ा सा एक वर्णन करा जिससे कि आप लोगों को एक अच्छी अनुभूति हुई। और और बताता हूँ मैं, इनका चंद्रमा मन को संचालित करता है। ऐसे जातक की कल्पना शक्ति बहुत ज़्यादा होती है और भावुक होते हैं। जातक योजना बनाने में माहिर होता है, राजनीतिक राजनीतिक होता है। चंद्रमा स्वामी होने के कारण जातक में नारी स्वभाव वाले लक्षण पाए जाते हैं। लाइफ में अप एंड डाउन होता है, जैसे शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष की स्थिति होती है। जातक संकोच स्वभाव, अपनी बात को ढंग से नहीं कह पाता, शर्मीले स्वभाव का होता है। स्वभाव में कोमलता, चीखने चिल्लाने वाले काम नहीं करता। सत्ताईस अट्ठाईस साल की आयु तक अपनी पहचान नहीं बना पाता। दोस्तों, जातक अपने जॉब में भी जल्दी संतुष्ट नहीं होता। जातक किसी प्रसिद्ध व्यक्ति से जुड़ जाए तो सफलता प्राप्त करता है। ऐसा जातक केयरिंग, सॉफ्ट स्पोकन, साइंटिफिक होता है। ऐसा जातक मातृशक्ति मदर इंस्ट्रूमेंट के तहत होता है। Highly authority and need motivation, lover and inner beauty होती है। मिडिल एज तक जाते जाते स्पिरिचुअल आध्यात्मिक हो जाता है। जल्दी से लोगों में मिक्स नहीं होता, लेकिन जब दिल में बस जाता है तो उसके दिल में बाहर से नहीं निकलता। ऐसा जातक सरकारी अच्छा साथी, साझेदार, संवेदनशील, ईमानदार, अच्छा, शक्तिशाली, उदार होता है। मैंने आपको बताया इन इनका जो रत्न होता है मोती होता है, उसे पहना जाता है। दोस्तों मैं आपको फिर आप बताना चाहता हूं, यदि आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और हो सकता है इसके द्वारा जो मेरे द्वारा जो पहली वीडियो बनती है वो आपके पास पहुंचे। दोस्तों ज्योतिष एक ज्ञान है और हमें सबको इस ज्ञान की प्राप्ति करनी चाहिए। यदि आपके शादी में, लव में कोई धोखा होता है तो उसके बारे में भी हम सब कुछ बताने की इच्छा रखते हैं। ज़मीन के बारे में बता सकती हैं, आपको जीवन में कौन सा काम करना चाहिए, किस काम से आप कामयाब हो सकते हैं, उसके बारे में भी हम आपको विस्तार से बता सकते हैं। और आप कंसल्टेंसी के चार्ज मात्र हमारे ग्यारह सौ हैं और हमारे यहाँ तीन तारीख से Lo Shu Grid की क्लास चालू हो रही है, उसके चार्ज मात्र इकहत्तर सौ रुपये हैं। अब मैं आपको बताता हूँ बारह भावों का प्रभाव कर्क लगन के अंदर। यदि कर्क लगन में सूर्य है तो आर्थिक पक्ष मजबूत रहता है, किंतु यदा कदा पत्नी मन मुटाव हो जाता है। सूर्य क्या है? लाइट। ये जहां पे भी बैठ जाएगी वहां पे प्रकाश करेगी। लगन में अगर सूर्य बैठ जाता है तो उस व्यक्ति को प्रकाशवान कर देता है, उस व्यक्ति को आर्थिक पक्ष मजबूत कर देता है। यदि चंद्रमा लगन में बैठा है, कर्क लगन में, चंद्रमा लगन में सब राशि का हो जाता है, उत्तम फल देता है, बिगड़े काम को संवारता है, सोच उसकी बहुत मजबूत हो जाती है क्योंकि उसकी अपनी राशि है। और चंद्रमा मन का कारक होता है, गुस्सा नहीं करता, शांत स्वभाव होता है। मंग अगर mangal लगन में बैठ जाता है तो यहाँ मंगली दोष बन जाता है और यहाँ mangal नीच का भी हो जाता है। कर्क राशि में mangal नीच का भी कहलाता है। रुकावट विद्या गतिरोध में घर सुख में परेशानी देता है। दोस्तों आप मेरी वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखे करें, क्योंकि कुछ ना कुछ बातें मैं आपको ऐसे बता के चलूँगा। इस वीडियो में भी मैं आपको कुछ शब्द ऐसे बताऊंगा जो बहुत ही महत्वपूर्ण होंगे और अच्छे होंगे। आप पूरी वीडियो देखे करें। ये जल्दबाजी का जो नेचर होता है इसका मतलब सीधा सा होता है, ये हमारा चंद्रमा दो नंबर या पाँच नंबर हमारा मिस होता है। बृहस्पति उच्च राशि के कारण प्रबल भाग्य प्रबल करता है, संतान विद्या की ओर श्रेष्ठ फल देता है, किंतु गृह सुख में कमी करता है अगर बृहस्पति होता है, क्योंकि बृहस्पति यहाँ उच्च का हो जाता है। अगर शुक्र यदा कदा लाभ और सुख सुविधाएं बढ़ा देता है।
ये अगर शुक्र यहाँ बैठ जाता है। shani सेहत से खराबी और जीवन में संघर्ष में करता है लगन में बैठने से। rahu व्यक्ति का मन चंचल करता है, राजनीतिक सफलता देता है और यदि चंद्रमा और mangal अनुकूल हों तो भाग्य वृद्धि में सहयोग देता है। ketu यदि लगन में बैठ जाता है। दोस्तों मैं फिर आपको बताना चाहता हूं, यदि आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आती है, इसके बाद मैं सिंह लगन के बारे में डाल रहा हूं। यदि आपको मेरी क्लास अटेंड करनी है, मेरे पास हर थर्सडे को एक वेबिनार होता है, इस बार मैं आपको उसमें रेमेडी के बारे में बताऊंगा। आपके कौन से ग्रह खराब है तो कौन कौन से उपाय करना है ये भी सब बताऊंगा। मेरे पास भी फ्री की व्यवस्था भी होती है। मेरे चैनल पे जाए, मेरी लगभग 300 वीडियो डली हुई हैं, आप उन वीडियो को देखें। मेरे पास लगभग 15,000 मेरे सब्सक्राइबर हैं और लगभग मेरे 11,000 व्यू हैं। अगर आपको पसंद आए तो आप ज़रूर देखें और अपना कमेंट भी करें। मैं दोस्तों इसी आशा और विश्वास से आपसे विदा लेना चाहता हूं। अगली वीडियो के लिए आप मेरा कल का इंतजार करें। नमस्कार, जय हिंद।